नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों जैसा कि हम यहां पर एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर हैं, S S C dot N I C dot in. देखिए दोस्तों, आज दोस्तों है 22 फरवरी 2024 और इस डेट में दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक नोटिस जो है एसएससी की वेबसाइट पर अपलोड हुआ है। अब ये नोटिस क्या है दोस्तों, इसके बारे में हम बात करते हैं। देखिए दोस्तों, ये है हमारा नोटिस। यहाँ पे दोस्तों हमें क्या बताया गया है, यहाँ पे मैं आप लोगों को समझाता हूँ। देखिए, the staff selection commission takes pride in announcing the launch of a new website which has been made live on seventh February 2024. However, the exciting website will also continue to be accessible through a link on the new website. देखिए यहाँ पे इन्होंने कहा है कि जो एसएससी जो STAFF SELECTION COMMISSION है, इन्होंने क्या किया कि एक वेबसाइट जो है उसे लॉन्च किया और इसको 17 फरवरी 2024 को जो है लाइव कर दिया। अब देखिए यहाँ पे all candidates are advise to do fresh one time registration यानी कि OTR on the new website of the commission. तो यहाँ पे कहा गया है कि सभी कैंडिडेट जो भी हैं वो वन टाइम रजिस्ट्रेशन जो है वो इस वेबसाइट पर कर सकते हैं। जैसा कि दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं, ये जो नई नई वाली जो लॉन्च की गई है वेबसाइट वो है हमारी S S C dot gov dot in. S O T R previously done on earlier version of commission's website that is H T T P S S S C dot N I C dot in. तो इन्होंने कहा है जैसे कि जो प्रीवियस वाली जो वेबसाइट थी वो अभी कंटिन्यूसली जो है वो रन कर रही है, लेकिन जितने भी कैंडिडेट हैं वो सभी इस नई वाली वेबसाइट पर, इस वाली वेबसाइट पर वन टाइम रजिस्ट्रेशन जो है वो कर दें। Stands null and void. The detail instructions for one time registration may be has been under selection under section for candidate special instrument instruction for filling OTR. तो यहाँ पे बताया गया है कि इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं OTR के, वो आप देख सकते हैं। All applications for further examinations are required to be submitted through online through new website that is S S C dot gov dot in only. तो यहाँ पे कहा गया है कि जितने भी आपके अब जो फ्यूचर में एग्जामिनेशन होंगे उनके जो फॉर्म फिलअप होंगे वो दोस्तों यहाँ इस वाली वेबसाइट पर फिल होंगे और इसी वेबसाइट से दोस्तों जो है वो सबमिट किए जाएंगे। तो ये इस नोटिस में कहा गया है। तो आप लोग जितने भी हैं वो सभी वन टाइम रजिस्ट्रेशन कर दीजिएगा, जो कि इनकी नई वेबसाइट है S S C dot gov dot in.